नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है exampathfinder पे। और आज हम डिस्कस करेंगे National Health Mission Madhya Pradesh की software developer and other post के बारे में, जो कि direct recruitment के माध्यम से होगी। तो आइए देख लेते हैं कि क्या क्या पद अवेलेबल है दोस्तों। Software developer, implementation engineer, consultant procurement, consultant procurement quality, assistant program manager procurement. Starting date आपके एप्लीकेशन की होगी 22/12/2021 से आप फॉर्म भरना स्टार्ट कर सकते हैं और उसकी एंडिंग होगी 12/1/2022 में। तो आप इस बीच अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर के भेज सकते हैं दोस्तों। और कैंडिडेट्स को अगर और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी रिगार्डिंग एप्लीकेशन एंड ऑल, तो वो इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे भी विज़िट कर सकता है, जो कि sams.co.in या फिर www.nhmmp.gov.in पे। अगर आपको eligibility criteria, fee, pattern, annexure या फिर पोस्टिंग संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए हो तो आप नीचे दिए गए इन अटैचमेंट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। हिंदी एडवर्टाइजमेंट, ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जो कि आपको हमारे वेब प्लेटफॉर्म alert.exampathfinder.com पे उपलब्ध मिल जाएंगे। और ऑफिशियल नोटिफिकेशन कुछ इस तरह की है दोस्तों, आइए हम एक बार देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक रूल बुक दिया गया है और इंटरव्यू की सिलेक्शन की प्रोसेस और बाकी सब कुछ यहाँ पे डिस्कस किया गया है। तो टोटल वैकेंसी जो है वो है 5 और जो recruitment प्रोसेस है उसको भी अच्छे से डिटेल यहाँ पे कर दिया गया है। एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे सारी डिटेल्स, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, इन सब चीज़ों का अच्छे से जिक्र किया गया है और आपको क्या क्या सर्टिफिकेट्स चाहिए होंगे उन सारी चीज़ों को भी एप्लीकेशन फॉर्म आपको भरनी होगी ऑनलाइन मोड पे, और जो कि आपको इनकी वेबसाइट पे उपलब्ध मिल जाएंगे। और एप्लीकेशन भरने के लिए आपको इनकी वेबसाइट पे विज़िट करना होगा और इनकी वेबसाइट की जो लिंक है वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी www.sams.co.in और www.nhmmp.gov.in पे। और सारी जो गाइडलाइंस है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की यहाँ पे आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया गया है। सारे डॉक्यूमेंट्स आपको जो कैरी करने होंगे वो सारे भी यहाँ पे डिटेल में दी गई है। और कुछ इस तरह के का आपको प्लेटफॉर्म दिखेगा जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरोगे। आपको पर्सनल डिटेल्स भरनी होगी पहले, उसके बाद qualification, experience, image and documents, और फिर आपको एप्लीकेशन को सबमिट करना होगा। और एप्लीकेशन को सबमिट करने के लिए जो जनरल इंस्ट्रक्शंस है वो भी यहाँ पे अच्छे से दे दिए गए हैं। और अगर आपको इस इवेंट पे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट और आप और भी कुछ इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं, क्लियर करना चाहते हैं कोई डाउट, आप हमारे फॉरम पे भी विज़िट कर सकते हैं जो कि community.exampathfinder.com है। इसकी लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे उपलब्ध करा दी गई है दोस्तों। और आप इस पे आते ही आपको कुछ ऐसे दिखेगा पेज। यहाँ पे आप जाने के बाद स्क्रॉल करके सबसे लोअर सेक्शन पे आ जाए, जहाँ पे आपको ये एक ऑप्शन दिखेगा राइट अ रिप्लाई। यहाँ पे जाके आपको जितनी भी डाउट्स क्लियर करनी है, क्वेश्चंस पूछने, डिस्कशन करनी है, आप सब यहाँ पे इजीली कर सकते हैं Post करके। मैं आशा करती हूँ ये वीडियो आपकी बहुत सहायता करेगा इस इवेंट को अप्लाई करने के लिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। धन्यवाद।